आज कल इंस्टाग्राम कितना पोपुलार है तो आप सबको पता ही है और अगर आपको इंस्टाग्राम पे फेमस होना है तो आपके अंदर कुछ कॉलिटी होनी चीए जैसे कि क्रियेटिविटी और आपको दिन दुनिया से हटके कुछ करना होता है तब यह आपका कंटेंट वाइरल हो सकता है तो मुझे एक ऐसे इंस्टाग्राम अकाउंट के बारे में पता चला जो इतना नैच्रल एयर मैं क्या ही बता हूँ भाई मैंने बाइक की बहुत गंदी-गंदी आलत देखी है लेकिन बुलट को पहली बार इस प्लैंडर की मौत मरते देखा है खली सर की वीडियो देखने के बाद ऐसा लग रहा है खली सर ने स्रिक बहांड दा सीन और ब्लूपर्स डाल रखे है यही होता है बाई जब आप भनी सिंग के जमाने में अपने बच्चे को केलास खेर के गाने सुनाते हो आपको तो पते ही होगा कुछ दिन पहले इंस्टाग्राम बैन होने वाला था लेकिन फिर गौर्मेंट को खली सर के इंस्टाग्राम के बारे में पता चला फिर क्या गौवर्मेंट की इम्मत तक नहीं खली सर से पंगा लेने की पाद मार के पता नहीं कौन से प्लैनेट पे पहुचा दे चलो भाई शुकरा खली सर ने खुते को तो नहीं उडाया अभी कुछ दिन पहले किसी ने उडाया था बिचारे को पुलीस नहीं उडा दिया खली सर के इंस्टाग्राम देखने के बाद एक बात तो किलियर है ना तो खली सर को Apple पे बरोसा है और ना ही Google पे तभी तो खली सर ने अपने गैलरी का बेक अप करने के लिए Instagram अकाउंट बनाया है मुझे तो भाई विश्वास नहीं हो रहा जिस बंदे को देखकर मैंने WWE देखना इस्टार्ट करा था जो बड़े-बड़े रैसलेट्स की ऐसी आलत कर देता था वो आज रिल्स पे ऐसी वीडियो बना रहा है घली सर का Instagram अकाउंट इतना खतनाक है तो सोचो कमेंट सेक्षन कितना खतनाक होगा घली सर ये बाईक सलमॉन भाई पे चड़ा दो रादे मूवी बनाने के लिए मरना तेरे को डर नी लगता सर पाद मार के चाइना को उड़ा दो सर मेरे गाल लाल कर दो थपड मार के भाई अगर सर ने सही में थपड मार दिया ना तो तेरा गाल ली कुछ और ही लाल होगा चलो भाई एक बार को ये कमेंट समझ आ भी जैं लेकिन सर के फैंस की फैंटेसी देखो भाई सर मुझे प्रेगनेंट कर दो सर मुझे भी अपनी टांग पे ऐसे जूला जुलाओ न सर मुझे बरबाद कर दो मैं बरबाद होना चाहता हूँ और बाकी कमेंट सेक्षन में आदे से ज़्यादा कमेंट्स यही हैं कि सर ये खालो वो खालो चांद पे चले जाओ मार्स पे चले जाओ बिल्कुल सही बात है भाई एक साइड से अंडर्टेकर और दूसरी साइड से खली और फिर प्लैनेट्स के साथ अंताक्षडी न खिल ले तो बस यार इस वीडियो के लिए इतने ही और यार इतने भी मज़े मतलों कि सामने वाला बंदा परेशान हो जाए मज़ा तब तक सही है जब तक सामने वाले के लिए भी बस वो मज़ा की हो और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले